नमस्का मैं निशातोम अपने मिश्री तरसोई चैनल में आप लोगों का एक बार फिर स्वागत करते हूं और आज बनाते हैं बैंगन से भरता जिसके लिए मैंने आदा किलो बैंगन लिये हैं और एक हरी मिर्च है और पांच है प्याज है और चार-पांच है हमारे टमाटर आज दोपीस कढ लेते हैं अगर बैंगन मेंट यूटा है तो एक ही पीस खराब होगा और दूसरे पीस से आप बढा सकते हैं सबजी यह दो पीस कर लिए हैं मैंने आप तरसुखा तेल लेकर के दोनों साइड लगा देते हैं इसका बुनने में जो पानी सा होता है वो नहीं निकलेगा और अब इसको गैस पे बुन लेते हैं आउलने केस ओपर यह दोनों पीस पर यह दोनों उलठती और पन लेखे इस keyword लेते हैं और टमाडर पर टॉन लेते हैंrel देकिते हैं अगर यह दोनोव बयंग रहे हैं तो मतलब're ब्हून गये हैं है यह देखें ज़़ झुद गच्छा है तो उड़गां है यह बशना गैस पर कढ़ाई रख दी है अब डालते हैं इसमें हम तेल में एक चम्चे से थोड़ा ज्यादा लिया है क्योंकि प्याज आधी काफी है तो अब इसे पका लेते हैं अब डालते हैं इसमें सबसे पहले प्याज तेल को अच्छी से पकाने के पाद थोड़ा ठंडा खलें तब डालें प्याज को लाइट ब्राउन भूनेंगे जो बैंगर हमने भूनेते हैं अब उन्हें गरम करम छील देते हैं कि ठंडा होने पर वह आराम से छीलते नहीं है यह देखिए इस तहां से आराम से छील जाएं अगर हम तेल नहीं लगाते हैं तो थोड़ी सी समस्या होती है चिपक जाता है वह जो इसका छिलका होता है इस तहां से मैंने इसको पूरा अच्छे चिल दिया है अगर आपको लगता है कि छिलका नहीं हट रहा है तो आप पानी से इसको दो भी सकते हैं तो छिलका पूरी और साथ में डालेंगे एक हरी मुर्च कटी फ़ी अगर आपको पसंद है तो आप टालें नहीं पसंद है तो इसके भी कर सकते हैं कर लेते हैं इसके पीज करना है और देखना है कि इसमें कीड़ा तो नहीं है इस तरह से और साथ में यह नहीं निकाला है इसको भी मैं इसी के साथ पकाने जा रही हूं सबसे साथ मटर को भूनते वे हलकी गयास पर दस मिन्ट होए हैं आप डालते हैं इसमें मसाली सबसे पहले आधी चमच देगी मिर्च हल्दी पाउडर एक चमच आधी चमच लाल मिर्च पाउडर एक चमच घनिया आधी चमच आलने जा रहे हैं चाट मसाला सभी मसालों को एक दो मिन भूनते हैं और आप रालते हैं हम इसमें जो टमाटल हमने काटे थे वो बुरेवी वेंगन के पीस पाउडर नमक डालने जा रहे हैं अब इसको ढख करके दिमी यास के 15-20 मिंट पखाते हैं बीच-पीच में चलाते रहेंगे ताकि जो टमाटल है वो अच्छे से गल जाएं तो पकते वें 15 मिंट से उपर हो गए हैं तेज करके थूला से इसको फ्राइ कर लेते हैं अब थोड़े से मैंने अध्रक के स्लाइस काटे हैं अब उनको ढाल करके एक दो मिंट और चलाते हैं कि देंगन को भड़ता बनके प्यार हो गया है कि सर्क पड़नी चाहरे हैं खोड़ा साहरा दने डालेंगे यह रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे अवश्य करता हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद क्वार मेरे लगे हैं मचाम अवश्य करता हैं